इस वक्त मैं मौजूद हूं पूर्व केंद्रीय मंत्री RCP Singh के पैतृक गांव यानी मुस्तफ़ापुर में। आप देख सकते हैं यह सारी जो ज़मीन दिखाई दे रही है, या बड़ा सा तालाब हो या जो मंदिर दिखाई दे रही है, यह सारे RCP Singh के परिवार की संपत्ति बताई जा रही है। और जैसा कि पार्टी ने उन पर आरोप लगाया था कि पिछले नौ सालों में अंठावन प्लॉट उन्होंने खरीदा है। हालांकि RCP Singh का कहना है कि पार्टी का जो आरोप है वह बिल्कुल निराधार है, क्योंकि यह जो संपत्ति खरीदी गई है यह मेरा नहीं बल्कि मेरे दोनों बेटियों के नाम पर है। हमारे साथ गांव के एक निवासी हैं, उनसे बात करेंगे। ये बताइए, यहाँ पर कितने प्लॉट हैं जो RCP Singh के नाम पर हैं या उनके परिवार के नाम पर हैं?
तो यही पूरा है, ये ये है और बहुत सा माने अलग ज़मीन है जो खेती मतलब होता है।
यहाँ पर दो दो मंदिर दिखाई दे रही है, तो कौन कौन?
मंदिर सब सब उन्हीं का है,
और ये जो तालाब सामने दिखाई दे रहा है ये, तो ये मंदिर कौन कौन भगवान का है?
सब इन्हीं का है।
दो जो मंदिर दिखाई दे
ये बजरंग बली का है, वो सूर्य सूर्य देव मंदिर का है, सूर्य मंदिर का, और
इसके अलावा इसके अलावा जो ज़मीन का प्लॉट है वो किन के नाम पर है?
सब इन्हीं के नाम से है।
सभी इन्हीं के नाम पर है। तो ये इधर हाल फिलहाल खरीदा गया था या पहले से खरीदा गया है?
नहीं, ये सब तो मैंने वही दो साल चार साल पहले सब खरीदा है। और ये तो तालाब तो पहले का है।
यानी जब से वो पार्टी ज्वाइन किए उसके बाद से यह सारी ज़मीन खरीदी गई है।
ज़मीन तो वो सब सब खरीदे, ये खरीदे के बना है।
ये भी, ये एक यहाँ पर बड़ा सा बिल्डिंग भी बन रहा है, तो ये किन का है? ये उन्हीं का है या किसी दूसरे का है?
कौन जी?
ये वाला जो बिल्डिंग बन रहा है,
ये सब खेत खेत सब खरीद के बना है,
नहीं, ये जो बिल्डिंग बन रहा है ये किन का है?
उन्हीं का है।
उन्हीं का है। और इसके अलावा जो वहाँ पर पड़ती ज़मीन है, ज़मीन बिल्डिंग के बाद,
हाँ, वो वो दूसरे का है।
अच्छा वो दूसरे का है।
हाँ, वो मतलब पट्टा पर मतलब लेकर के अपना वो रखने, सामान रखने के लिए रहे।
तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आप मेरे पीछे जो बगीचा देख रहे हैं ये भी उन्हीं के परिवार का है, यानी उन्हीं की संपत्ति है। इसके अलावा एक बड़ा सा तालाब और दो मंदिर जो है यहाँ पर, वो भी उन्हीं की संपत्ति बताई जा रही है। और सबसे बड़ी बात है कि इसके अलावा जो आप पीछे जितने भी खाली प्लॉट देख रहे हैं, यह यह भी RCP Singh के परिवार का ही बताया जा रहा है। और मेरे पीछे आप ये जो उजला कलर का जो तीन मंजिला मकान आप देख रहे हैं, यह उनका पैतृक आवास है जहां RCP Singh रहते हैं। सबसे बड़ी बात है कि जो पार्टी ने आरोप लगाया है और उसके जवाब में RCP Singh ने कहा है कि पार्टी का जो आरोप है वह निराधार है और पार्टी मेरी छवि खराब करना चाहती है, इसीलिए हम पर आरोप लगाए लगाया है। और यही सब कहकर RCP Singh ने फिलहाल पार्टी से इस्तीफा दे दिया। और उनका कहना है कि आगे की राजनीति जो है वो जो उनके समर्थक हैं और जो कार्यकर्ता हैं वह जो तय करेंगे वही RCP Singh के आगे की राजनीति होगी। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, नालंदा, News24.